तो hello everyone, very good evening all. स्वागत आप सभी का nursing adda247 में। मैं विवेक कुमार शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर। और आज हम लोग आए हैं इस सेशन में एक खास खबर बताने वाला हूं आप लोगों को। किसके बारे में बताने वाला हूं? BFUHS Baba Farid University of Health Science staff nurse की पोस्ट निकली है। और कितनी पोस्ट है? 129 पोस्ट है। क्या क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है, कितनी पोस्ट रहने वाली है, क्या सब कुछ होने वाला है, डिटेल में इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो इस वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। और ये एक अच्छा मौका हो सकता है उन सभी के लिए जो लगातार तैयारी कर रहे हैं, जो लगातार काफी समय से मेहनत कर रहे हैं, उन सभी के लिए एक अच्छा मौका है ये। तो भैया फटाफट से इस वीडियो को शुरू करते हैं और लास्ट तक देखते हैं क्या है खास। देखिएगा, एक नोटिफिकेशन आया है BF Baba Farid University of Health Science, लेकिन ये पंजाबी लैंग्वेज में है, ये समझ में नहीं आ रहा होगा। हाँ, क्योंकि हम लोगों को, जैसे हम लोग बात करें इंग्लिश या हिंदी तो इजीली समझ जाए, लेकिन पंजाबी लैंग्वेज में समझ में नहीं आ रहा होगा। टोटल आप लोग अगर यहाँ पर देख पा रहे होंगे तो 129 आप लोगों को केवल एक नंबर समझ में आएंगे, नंबर नंबर तो समझ में आ रहे होंगे 28 10, लेकिन इसके बारे में डिटेल से खबर बताता हूं आप लोगों को। देखिएगा क्या है, Baba Farid University of Health Science की बात करूंगा मैं यहाँ पर। यहाँ पर टोटल पोस्ट देखिएगा, सबसे पहले बात करूंगा यहां पर BFHUS Baba Farid University of Health Science staff nurse का पोस्ट है। टोटल पोस्ट कितनी है, पोस्ट की डिटेल्स स्टाफ नर्स है। टोटल पोस्ट कितनी है 129। एज लिमिट कितनी है, मतलब कितने से कितने, 129 पोस्ट है इसके अंदर। और अब इसके अंदर भी कैटेगराइज वाइज होगा, जनरल की कितनी है, हाँ ओबीसी की कितनी है, एससी की कितनी है, एसटी की कितनी है, ये सारा डिटेल आप लोगों को मिल जाएगा बहुत जल्दी। डिटेल नोटिफिकेशन इसका मिलने वाला है। उसके अलावा यहां पर एज लिमिट की बात करूं तो 21 से 40 साल तक, अगर आपकी एज 21 साल है या 40 साल से ज्यादा नहीं है तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल है, आप अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ इसका नोटिफिकेशन कब रिलीज हुआ है, 26 तारीख को, यानी कि आज ही रिलीज हुआ है ये नोटिफिकेशन और आज की ही खबर है ये। और तुरंत आप लोगों को सबसे पहले nursing adda247 की तरफ से ये खबर दी जा रही है। तो नोटिफिकेशन रिलीज 26/10 को हुआ है। एप्लीकेशन फॉर्म कब स्टार्ट हो रहे हैं, 28 तारीख से, मतलब आप लोगों को डे आफ्टर टुमारो 28 तारीख से ये आप लोगों को जो है इसका नोटिफिकेशन, इसकी जो एप्लीकेशन है वो स्टार्ट हो जाएगी। इसकी क्लोजिंग डेट कब है, 11 नवंबर 2024। 11 नवंबर 2024 को इसका लास्ट डेट रहेगा, उसके बाद डेट एक्सटेंशन नहीं होगा, तो आप इसके लास्ट डेट की इंतजार मत करिएगा। यह अच्छा मौका है तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स के लिए। उसके अलावा इसका जो last date of hard copy, hard copy की भी 11 तारीख ही है। उसके अलावा हायरिंग प्रोसेस जो होगी वो रिटन एग्जाम होगा। रिटन एग्जाम वही सीबीटी मोड हो सकता है या पेपर पेन मोड पर एग्जाम हो सकता है, लेकिन पेपर अच्छा होगा इसका, बहुत शानदार पेपर होगा।
एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन मोड पर फॉर्म भरे जाएंगे। जॉब की लोकेशन, क्योंकि बाबा जो Farid university of health science है वो सीधी सी बात है पंजाब में है, तो लोकेशन भी पंजाब में ही होगी। जॉब भी कहाँ होगी? पंजाब में। कंट्री कौन कर सकता है? ऑल इंडिया अप्लाई कर सकते हैं कहीं से भी। रिटर्न टेस्ट होगा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे। और आप इसको कहां पर भर सकते हैं? साइट भी H T double P B F U H S dot A C dot in पर आप जाकर भर सकते हैं। इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करूंगा, एलिजिबिलिटी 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 क्राइटेरिया की बात करूंगा तो अगर आपने बीएससी नर्सिंग किया है तो आप इसके लिए एलिजिबल है। अगर आपने जीएनएम किया है तो भी आप इसके लिए एलिजिबल है। और अगर आपने post basic BSc nursing, post basic BSc nursing अगर आपने किया है तो भी आप इसके लिए एलिजिबल है। विदाउट एक्सपीरियंस, कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है इसमें। उसके अलावा यहां पर फॉर्म स्टार्ट कब हो जाएंगे? फॉर्म स्टार्ट 28/10/2024 को फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। और कब तक फॉर्म रहने वाले हैं? 11/11/2024 तक ये फॉर्म रहने वाले हैं। एग्जाम पैटर्न, एग्जाम पेपर होगा, पेपर पेन मोड या सीबीटी पर हो सकता है, पेपर पेन मोड या सीबीटी पर हो सकता है एग्जाम का पैटर्न। उसके अलावा एग्जाम में जो मेजर पोर्शन है वही आपका नर्सिंग और नॉन नर्सिंग रहने वाला है। नर्सिंग और नॉन नर्सिंग रहने वाले हैं। शायद मेरे हिसाब से यहां पर आप लोगों को नर्सिंग में जो इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है वो आप लोगों की रहने वाली है MSN, OBG, fundamental of nursing, mental health nursing, community health nursing और पीडियाट्रिक्स। ये सारी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स आप लोगों की रहने वाली है फॉर द नर्सिंग सब्जेक्ट। और नॉन नर्सिंग की बात करूं तो जितने भी आप लोगों के करंट अफेयर हो गया, मैथ हो गया, रीजनिंग हो गया, ये सारे नॉन नर्सिंग में आप लोगों को मिलने वाले हैं। तो इसका डिटेल नोटिफिकेशन मे बी आप लोगों को टुमारो जो है वो 27 तारीख को मिल सकता है, लेकिन अभी इसके बारे में इनिशियल, क्योंकि वैलिड खबर है इसलिए खबर आप लोगों तक पहुंचा दी है। अगर आपको पंजाबी समझ में आती है तो आपको ये भी पढ़ पा रहे होंगे, हमें तो, मुझे तो नहीं आती, मैं तो नहीं पढ़ पाऊंगा इसको, लेकिन अगर आपको आ रही है तो आप समझ पाओगे। यहाँ पर डेट बस समझ में आ रही है कि 28/10 से ग्यारह चार, ग्यारह ग्यारह तक है। उसके अलावा W W W B F U H S dot A C dot in पर आप कर सकते हैं। पोस्ट आप लोगों को दिख रही होगी 129 नर्सिंग की पोस्ट है, है ना। और ये सब आपको देखने को मिलेगा कहां पर, ये सब आप लोगों को देखने को मिलेगा। हाँ, इसके फॉर्म आप लोगों को कल से परसों से स्टार्ट हो जाएंगे 28 तारीख से। तो आप इसका जो है इसको बिना देरी की इस फॉर्म को आप भर दीजिएगा। बहुत अच्छी पोस्ट रहने वाली है, तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स का जरूर सिलेक्शन होता है, याद रखिएगा। तो आप इस पोस्ट के बारे में डिटेल से मैं आप लोगों को नोटिफिकेशन बताने वाला हूं, लेकिन इस वीडियो में इतना ही कि 28 तारीख से आप लोगों का पोस्ट ये स्टार्ट हो जाएगा। सारी जानकारी मैंने आप लोगों को इस वीडियो में दे दी है। उम्मीद आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। थैंक यू सो मच आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हम आपसे और अगली वीडियो में इसके बारे में बहुत सारी बातें करेंगे। तो थैंक यू सो मच आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.